आज की हमारी कविता है अक्का महादेवी। इनकी जो कविता है हे भूख मत मचल। आज हम इस कविता के बारे में साथ ही अक्का महादेवी के बारे में भी कुछ जानने की कोशिश करेंगे। अक्का महादेवी जी का जन्म बारहवीं शताब्दी में कर्नाटक के उडुतरी गांव में जिला शिवमोगा में हुआ था। इनकी Hindi में वचन सौरभ नाम से और अंग्रेजी में स्पीकिंग ऑफ शिवा के नाम से कविताएं, प्रमुख रचनाएं जो हैं वह मिलेंगी आपको। और इतिहास में वीर शैव आंदोलन से जुड़ी कवियों और रचनाकारों की एक सूची है, लंबी सूची है, जिसमें इनका नाम भी आता है। channmalikarjun देव, channmalikarjun देव जो हैं शिवजी जो है इन्हीं का दूसरा नाम है और इनकी ये आराधना किया करती थी, इनकी पूजा किया करती थी, ये इनके आराध्य देव थे। ये अक्का महादेवी की पिक्चर आप देख सकते हो। बसवन्ना और अलामा प्रभु इनके समकालीन कन्नड़ संत कवि थे। कन्नड़ा के ये संत कवि हुआ करते थे जो इनके साथ के कवि थे, समकालीन कवि थे। कन्नड़ भाषा में अक शब्द का अर्थ होता है बहन, यानी सिस्टर। अक्का महादेवी बहुत सुंदर महिला थी, अपूर्व सुंदरी थी। एक बार वहाँ का स्थानीय राजा इनका सौंदर्य देखकर इन पर मुग्ध हो जाता है और विवाह के लिए इनके परिवार पर दबाव डालता है। अक्का महादेवी उनके लिए तीन शर्तें रखती हैं और कहती हैं कि विवाह के बाद राजा ने उन शर्तों का पालन नहीं किया तो उन्होंने सारा उनका राजपाट छोड़ा और सारे वस्त्र आभूषण उन्हें रिटर्न कर दिए, वापस कर दिए। पर यह त्याग स्त्री केवल शरीर नहीं, इसके गहरे बोध के साथ महावीर आदि महापुरुषों के समक्ष खड़े होने का प्रयास था। उन्होंने बड़े-बड़े महापुरुषों के सामने जो उनका ये प्रयास था, जो त्याग किया था, वह उसके समक्ष हम उसे देख सकते हैं। इसी दृष्टि से यदि हम देखें तो मीरा की पंक्ति है, तन की आस कबू नहीं कीनी ज्यों रण माही सूरो। यह इन पर पूरी तरह से चरितार्थ होती है, इन पर पूरी तरह से लागू होती है। इनका जो शैव आंदोलन था, अक्का के कारण शैव आंदोलन से काफ़ी बड़ी संख्या में स्त्रियां जुड़ी जो निचले तबकों से थी और उन्होंने अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में बताया, कविता के रूप में व्यक्त किया। अक्का महादेवी की कविता पूरे भारतीय साहित्य में क्रांतिकारी चेतना का एक दस्तावेज है।
और हमारी संपूर्ण स्त्री जाति के लिए एक प्रेरणा स्रोत भी है। आज की जो कविताएं हैं उनमें दो वचन लिए गए हैं और दूसरा एक पहला जो वचन है उसमें उपदेशात्मक नहीं होकर के प्रेम भरा मनोहार है। दूसरे वचन में ईश्वर के प्रति हम समर्पण को देखेंगे। तो जो पहला हमारा हे भूख मत मचल, ये वाला वचन जो है इसमें वह सांसारिक वस्तुओं की चाह, हे भूख यानी किसे संबोधित करती है? सांसारिक वस्तुओं की चाह को संबोधित करती है और कहती है कि हे भूख मत मचल। सांसारिक वस्तुओं की हमारी जो चाह होती है, संसार के सुख हैं, संसार के जितने भी जो सुख हैं या हमारी सत्ता है उसे प्राप्त हम करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर कवयित्री कुछ और ही कह रही है। वह कह रही है कि तू कुछ पाने के लिए मत तड़प, ऐसा कोई भी इच्छा मत रख, तू मन में और पाने की तृष्णा को मत जगा। यानी जो तुझे मिल, मिला है उसी में खुश रहने की कोशिश कर। यहाँ पर हम देख सकते हैं ये वाली जो लाइंस हैं इसी भाव को व्यक्त कर रही हैं। फिर वह कहती हैं कि हे नींद मत सता, क्रोध मचा मत उथल पुथल। अब नींद क्या है? नींद सोने को हम कहते हैं और यह भी एक सांसारिक सुख है। फिर नींद को संबोधित करते करते हुए कहती है कि हे नींद मत सता, मत परेशान कर। क्रोध भी सांसारिक वस्तु है, उसे कहती है कि हे क्रोध तू मेरे भीतर मत आ, मेरे भीतर आकर के उथल पुथल मत मचा। उथल पुथल किसे कहते हैं? फ्लक्चुएशंस को कहते हैं। तो कहती है कि ऐसा मत करो। फिर वो किसे कहती हैं, संबोधित किसे करती हैं? मोह को संबोधित करती हैं और कहती है कि हे मोह पाश अपने ढील, लोभ मत ललचा, हे मद मत कर मदहोश। ये सभी जो सांसारिक कष्ट हैं ये मनुष्य को दुखी करते हैं और उन्हीं को संबोधित करते हुए कह रही हैं कि हे मोह पास अपने ढील, अपने पास में मुझे मत जकड़, अपने सिकंजे में मेरे को मत कस। लोभ मत ललचा, लोभ को कहती है कि मेरे भीतर लालच मत लेकर के आ। हे मद मत कर मदहोश, हे मद, मद क्या है? नशा है। नशा किसी भी प्रकार का हो सकता है। उसे कहती है कि मुझे तू नशे में मदहोश मत कर, नशे में पागल मत कर। नशे में पागल होना होता है मदहोश होना। ईर्ष्या को कहती है कि हे ईर्ष्या मुझे जला मत, मेरे को जला मत। ओ चराचर, चराचर यानी जड़ और चेतन, चर अचर। चर क्या होता है? जड़। जड़ वस्तुएं हैं जिनमें जान नहीं है, और अचर जो वस्तुएं हैं वो चेतन संसार है। चर अचर किसे कहा है? जड़ और चेतन संसार को कहा है। चैतन्य जो होते हैं जीवित प्राणियों को कहा है। फिर कहती है ओ चराचर, जड़ और चेतन संसार, मत चूक अवसर। आप ऐसा अवसर मत चूको, तुम्हारे सामने एक महत्वपूर्ण अवसर है। क्या अवसर है हमारे सामने? channmalikarjun का संदेश लेकर के वह आई है और कहती है कि अपने आप को शिव की भक्ति में लीन कर दो, शिव भक्ति में लीन कर दो, ऐसा मैं अवसर तुम्हारे सामने लेकर के आई हूँ और ये तुम्हारे लिए ऐसा अवसर है जिसे तुम्हें चूकना नहीं चाहिए और इसका फ़ायदा लाभ लेकर के तुम्हें अपना कार्य करना चाहिए। ये सब चीज़ों का त्याग करते हुए तो वह मनुष्य को भी एक तरह से शिक्षा यहाँ पर प्रदान कर रही है। अगर इसकी विशेषता की हम बात करें तो यहाँ पर शिव की आराधना के लिए अपने पूरे संसार का वह त्याग करना चाहती है और लोगों को काम क्रोध आदि जो छह लोभ मोह हैं, क्रोध हैं, षड रिपु ये बताए हैं, छह तरह के दुश्मन बताए हैं मनुष्य के, उनसे दूर रहने की सलाह भी देती है। यहाँ पर अगर हम अलंकार की बात करें तो यहाँ पर मानवीयकरण अलंकार जो है उसका प्रयोग यहाँ पर किया गया है। मानवीकरण अलंकार है। इन सभी का छह चीज़ों का मानवीकरण किया गया है। उसके बाद संबोधन शैली जो है उससे कविता काफ़ी सजीव बन पड़ी है। संबोधन शैली से कविता कैसी बन पड़ी है? काफ़ी सजीव बन पड़ी है। यहाँ पर हम विशेषता की या शिल्प सौंदर्य की बात करें तो कवयित्री अपने आराध्य के प्रति समर्पित है और सभी को संबोधित करते हुए कहती है कि क्रोध, लोभ, मोह आदि से कहती है, प्रार्थना करती है कि उसे सांसारिक कष्ट ना दे। उसके बाद हमारा सेकंड आता है पैराग्राफ। सेकंड जो वचन है उसमें वह ये देखिए आप, सेकंड जो वचन है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इसमें हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर, जूही के फूल जैसे ईश्वर यानी जूही का फूल क्यों कहा है? क्योंकि ईश्वर को वह कोमल मानती है और मनोरम भी मानती है, सुंदर भी मानती है। तो उसकी तुलना किससे की है? जूही के फूल से की है। जैसे जूही का फूल सुंदर होता है, मनोरम होता है। कहती है कि हे ईश्वर मंगवाओ मुझसे भीख, ये मुझे ऐसा कर दो कि मैं भीख मांगूं। ईश्वर से प्रार्थना कर रही है और कहती है कि और कुछ ऐसा करो कि भूल जाऊं अपना घर।
कहती है कि मैं तुम्हारी भक्ति में इस प्रकार से लीन हो जाऊं कि मैं अपना घर बार ही भूल जाऊं, पूरा घर संसार ही भूल जाऊं और घर संसार को भूल करके तुम्हारी भक्ति में लीन हो जाऊं। किस में लीन हो जाऊं? भक्ति में लीन हो जाऊं, ऐसा वह ईश्वर को कहती है। फिर कहती है कि झोली फैलाऊं और ना मिले भीख। इतना मेरे मुझे कष्ट हो कि मैं झोली भी फैलाऊं तो मुझे कोई भी भीख ना दे, मुझे भीख भी ना मिले। कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को, कोई व्यक्ति जो मुझे कुछ देना भी चाहे तो वह उसके हाथ से गिर जाए। कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह गिर जाए नीचे, तो वह गिर जाए नीचे। और यदि मैं झुकूं उसे उठाने, यदि मैं उसे उठाने के लिए झुकूं, झुकूं तो क्या हो जाए? अगर मैं उसे उठाने झुकती हूँ तो कोई कुत्ता वहाँ आ जाए और उसको छीन करके ले जाए और झपट कर उसे छीन करके ले जाए। ऐसा ईश्वर से प्रार्थना करती है और प्रेयर करती है कि हे ईश्वर, ऐसा तुम मेरे साथ कुछ करोगे तभी मैं मोह के मार्ग से हट करके, संसारिक मोह जो है, घर संसार का मोह है, उससे मैं दूर रहूंगी और तुम्हारी भक्ति में मैं पूर्णतया लीन अपने आप को कर सकूंगी। तो यहाँ पर ईश्वर के लिए जूही के फूल की उपमा दी गई है। उपमा यानी तुलना की गई है फूल की। किसकी? ईश्वर के साथ फूल की तुलना यहाँ पर हम देख सकते हैं। ईश्वर के साथ किसकी तुलना की है? फूल की तुलना की है। किसका फूल? जूही का फूल। ये है हमारा ईश्वर और उसे किया है कवयित्री ने यहाँ पर संबोधित। संबोधित करते हुए कहती है कि हे ईश्वर, मेरे साथ ये सब करो। क्या क्या करो, कैसे कैसे अत्याचार करने के लिए कह रही है कि झोली फैलाऊं तो भीख ना मिले, कोई कुछ देने के लिए मुझे चाहे देना तो वो मुझे उसके हाथ से गिर जाए, खाना भी मुझे कोई ना दे, और यदि मैं कुछ उठाने उसे गिर चुका है उसे उठाने भी जाऊं तो फिर कोई कुत्ता वहां आ जाए और उसे छीन करके ले जाए। इस तरह से वो ईश्वर से यहाँ पर प्रेयर करती है और अपना घर बार भूलने के लिए भी कहती है। ये हमारी कविता का मैंने आपको वर्णन किया और अभिप्राय समझाया, साथ ही हमने यहाँ पर कवयित्री का परिचय भी देखा। Thank you for watching.